गुजरात के उना में एक बार फिर हिंसा हुई है जहां सरकार के खिलाफ एक रैली से घर लोट रहे 20 दलितों के एक सम्हूँ पर समतेर गाउं के पास भीड ने हमला कर दिया इस हमले में 8 दलित कम भी रूप से खायल हो गए हैं गटना सों बार शाम करी 5 बजे की हैं पुलिस ने भीड को तीतर बीतर करने के रिए आसु गैस के गोले दागे थे और लाटी चार्ज भी किया था हाला कि पीडितों का दावा है कि पुलिस ने उनकी मदद के लिए कुछ नहीं किया पीडितों का कहना है कि हमलावर समतियर गाओं के थे वे लोग पिछले महीने उना में दलितों की पिचाई करने की घटना को लेकर गिरफतार हुए 12 लोगों का बदला लेना चाहाते थे वह घटना के बाद से ही इलाके में तनाव पर करार हैं आपको बता दे कि यहाँ पिछले महीने भी गौरक्षकों ने साथ दलितों की बुरी तरहा पिचाई की थी जिसके बाद हिंसा बढ़क गई थी गटना से गुसाये दलत समुदाये ने विरोध जताते हुए 10 दिनों की अस्मिता यात्रा का आयोजन किया था जिसका कल आखिरी दिन था दलितों के बिजाये पर सियासी संग्राम के बीच उना में फिर ऐसी खटना हो जाना कहीं ना कहीं प्रशासन के मुह पर सोरदार तमाचे जैसा है ये घटना बताती है कि प्रशासन ने उना में हुई पहली घटना से कोई सबक नहीं लिया देखते रहे ही टीबी लाइव